नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA ACADEMY पर। देखिए हमारा ये घटनाचक्र आर्थिक आर्थिकी का सीरीज है, जिसमें अपने पिछले लेक्चर में हमने बात कर ली थी महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रमों को, और इस लेक्चर में हम देख रहे हैं प्रमुख योजनाओं के बारे में। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। शुरुआत करने से पहले जो मित्र नए जुड़ रहे हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ बेल आइकन के निशान को जरूर से दबा देंगे। चलिए, तो हमारी पहली योजना है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि या फिर पीएम किसान योजना। ठीक, तो पीएम किसान योजना की औपचारिक शुरुआत की गई थी प्रधानमंत्री जी के द्वारा 24 फरवरी 2019 को गोरखपुर उत्तर प्रदेश में। ठीक है, हालांकि यह योजना जो है 1 दिसंबर 2018 से लागू हुई मानी जाएगी। ठीक है, तो इसके लागू होने की तिथि अगर आपसे पूछी जाए तो वह आप बताएंगे 1 दिसंबर 2018, और अगर औपचारिक शुरुआत का दिन पूछ लिया जाए तो आप बताएंगे 24 फरवरी 2019, स्थान गोरखपुर उत्तर प्रदेश। चलिए अब पीएम किसान सम्मान निधि या पीएम किसान योजना के उद्देश्य को जान लीजिए। तो पीएम किसान सम्मान निधि या पीएम किसान योजना का उद्देश्य जो है लघु एवं सीमांत कृषकों को निवेश तथा अन्य, अन्य उनकी अन्य आवश्यकताओं के लिए एक सुनिश्चित और पूरक आय को उपलब्ध करवाने, करवाने के साथ साथ जो है फसल की कटाई से पहले जो है किसानों को किसी आकस्मिक सहायता को भी पूरा करना, इसका पूरा करना या उसमें मदद करना इस योजना का उद्देश्य है। ठीक है, देखिए इस योजना में यह प्रावधान है कि जो भी लघु या किसान सीमांत किसान है और जिनके जो है राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के भू अभिलेखों में सम्मिलित रूप से अधिकतम भूमि दो हेक्टेयर, दो हेक्टेयर से अधिक नहीं है। ठीक है, भूमि की अधिकतम उपलब्धि की उपलब्धता कितनी थी इसमें, उपलब्धि नहीं उपलब्धता, भूमि की अधिकतम उपलब्धता कितनी थी, दो हेक्टेयर। हालांकि इसको 31 मई 2019 को हटा दिया गया। ठीक है, 31 मई 2019 के बाद भूमि की अधिकतम उपलब्धता वाले प्रावधान को हटा दिया गया। फिर से बोल रहा हूँ, इस पर ध्यान दीजिएगा आप लोग। ठीक, इस प्रावधान को हटाने के बाद जो है अब इसके इस योजना के तहत यानी कि पीएम किसान योजना के तहत लाभार्थियों की संख्या हो गई है 14.5 करोड़। हालांकि योजना को लागू करते समय या योजना को ले आते समय अधिकतम जोत की सीमा, अधिकतम कृषि जोत की सीमा थी और वह थी दो हेक्टेयर। दोनों चीज़ों को आपको याद रखना है। 31 अक्टूबर को इस अधिकतम सीमा को हटा दिया गया, लेकिन इसके पहले जो है अधिकतम सीमा का प्रावधान लागू था। ठीक, तो अब लाभार्थियों की कुल संख्या 14.5 करोड़ हो गई है। और देखिए अब जो है पात्र परिवारों को इसमें लाभ क्या होता है यह भी जानते चलिए। तो चार चार माह पर दो दो हज़ार रुपये की किस्त के रूप में एक साल में छः हज़ार रुपये प्रत्येक लाभार्थी किसान को दिया जाता है। ठीक है, क्या यह कैश में दिया जाता है? तो नहीं भैया, बिल्कुल नहीं। यह राशि जो है यानी कि यह छः हज़ार की जो राशि है वह चार चार माह पर दो दो हज़ार की किस्त में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से आधार से जुड़े किसानों के बैंक खाते में डाल दी जाती है या फिर उपलब्ध करवाई जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ है, नेक्स्ट योजना है। ठीक है, ये दृष्टि डिस्कस करते करते एकदम क्वेश्चन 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 दिमाग का दही हो गया है। चलिए, हालांकि अभी थोड़ा दही होना और बाकी है मेरा उसमें दिमाग का, अभी कुछ चीज़ें बची हैं, चलिए आज ख़त्म हो जाएंगे, निश्चिंत रहिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री, जितना आपको पढ़ने में लगता है उतना मुझको पढ़ाने में भी लगता है, है कि नहीं? दोनों चीज़ें समान है, और लेकिन मैं आपके लिए लगातार मेहनत कर रहा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ आप खुद के लिए लगातार मेहनत करना जारी रखेंगे। मेरे लिए आपको मेहनत नहीं करनी, आपको खुद के लिए मेहनत करनी है और आपके लिए मैं मेहनत लगातार कर रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट योजना देखते हैं, प्रधानमंत्री जीवन योजना। ठीक है, जीवन योजना कोई लाइफ इंश्योरेंस वाली योजना नहीं है भैया, ठीक है, जीवन आ जाए तो आप लाइफ इंश्योरेंस पर टिक लगा के चले जाओ। देखिए प्रधानमंत्री जीवन योजना जो है यह जैव ईंधन वातावरण अनुकूलन फसल अवशेष निवारण योजना के रूप योजना है, इसका पूरा नाम, ठीक है, जैव ईंधन वातावरण अनुकूलन फसल अवशेष निवारण। ठीक, तो प्रधानमंत्री जीवन योजना को जो है सीसीईए द्वारा यानी कि cabinet committee of economic affairs के द्वारा अपनी मंजूरी दी गई थी 28 फरवरी 2019 को। सीसीईए वैसे जान लीजिए आर्थिक मंत्रालय, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति के द्वारा इसको अपनी मंजूरी दी गई थी 28 फरवरी 2019 को, प्रधानमंत्री जीवन योजना। ठीक है, सही से और इस योजना का देख लेंगे आप आगे बढ़ाते हुए टैगलाइन को, तो जैव ईंधन वातावरण अनुकूलन फसल अवशेष निवारण। ठीक, यहाँ से आप गलत नहीं करेंगे। जीवन यानी आप किसी लाइफ इंश्योरेंस या पॉलिसी को लेकर के मत टिक कराइएगा पेपरों में। ठीक, चलिए देखिए यह योजना जो है कुल पाँच वर्षों के लिए लागू की गई है या पाँच वर्षों के लिए इस योजना को मंजूरी दी गई है। 2018 से 2018-19 से लेकर के 2023-24 तक की अवधि के दौरान इस पूरी योजना पर एक हज़ार नौ सौ उनहत्तर दशमलव पचास करोड़ रुपए का वित्तीय परिव्यय या फिर खर्च किया जाएगा। ठीक है, जिसको अपनी मंजूरी दे दी गई है सीसीईए के द्वारा। इस योजना के अंतर्गत 12 ऐसी पर, कॉमर्शियल लेवल पर 12 परियोजनाओं को बनाया जाएगा और प्रदर्शन के स्तर पर दूसरी 10 प्रमुख दूसरी जो है दूसरी पीढ़ी के, ठीक है, दूसरी 10 प्रमुख नहीं, दूसरी पीढ़ी यानी सेकंड जनरेशन की 10 एथेनॉल परियोजनाओं को दो चरणों में वित्तीय सहायता दी जाएगी। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। <laughs> नेक्स्ट योजना देख लेते हैं, प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना। प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना क्या है, कब शुरुआत की गई, तो जान लीजिए प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना की शुरुआत की गई थी 31 मई 2019 को, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने द्वितीय कार्यकाल के प्रथम मंत्रिमंडल की बैठक की थी। उसी दौरान प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना को अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी गई थी। इसके तहत जो है प्रत्येक किसान को जिसकी आयु 18 से 40 वर्ष है वह इसका पात्र होगा। इस योजना में शामिल होने का पात्र होने की आयु क्या है किसानों की, तो वह है 18 से 40 वर्ष। ठीक, तो देखिए 60 वर्ष की आयु में है, ठीक, मतलब आप 18 से 40 वर्ष तक कोई किसान इसमें शामिल हो जाता है, उसमें कुछ वह अंश के रूप में भुगतान करता है और जितना किसान द्वारा भुगतान किया जाएगा उतना ही केंद्र सरकार द्वारा भी भुगतान किया जाएगा, ठीक है। दोनों का अंश बराबर होगा और इस अंश के भुगतान को जो है साठ वर्षों तक पूर्ण करने के बाद जो है किसान को जो है न्यूनतम तीन हज़ार रुपये निर्धारित पेंशन दिया जाएगा, ठीक है। देखिए, योजना के पात्र किसान द्वारा किए गए अंशदान के बराबर राशि ही केंद्र सरकार पेंशन निधि में जमा करवाएगी, ठीक है। शामिल होने की उम्र याद रखिएगा अठारह से चालीस तक। साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद प्रत्येक किसान को न्यूनतम तीन हज़ार रुपये निर्धारित पेंशन दिया जाएगा, ठीक है। न्यूनतम इसलिए बात की जा रही है कि जैसा किसान का योगदान रहेगा वैसा केंद्र सरकार देगी और यह पेंशन की राशि भी उसी प्रकार बढ़ती जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट शिक्षावाणी ऐप के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, शिक्षावाणी ऐप की शुरुआत की गई है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि central board of secondary education या फिर सीबीएसई के द्वारा, जो कि एक नया पॉडकास्ट ऐप है शिक्षावाणी, ठीक। मार्च 2019 में इसको लॉन्च किया गया। इसके माध्यम से छात्रों और अभिभावकों को महत्वपूर्ण सूचनाएं और सही समय पर प्राप्त हो सकेंगी सीबीएसई के बारे में, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते, नेक्स्ट योजना देख लेते हैं जिसका नाम है संगम परियोजना, ठीक है। संगम परियोजना प्रयागराज के कुंभ के संगम से आप मत ले लीजिएगा, ठीक। पहली चीज़ तो कन्फ्यूजन वहाँ से अपनी दूर करिए। संगम परियोजना क्या है, तो देखिए यह एक ई लर्निंग पोर्टल है, ठीक है, जो कि भारत में अधिकारियों और जो कि भारत में नियुक्त अधिकारियों और कार्यकर्ताओं को स्वच्छ भारत मिशन पर प्रशिक्षित करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट और भारत के आवासन और एवं शहरी कार्य मंत्रालय यानी कि ministry of housing and urban affairs plus Microsoft की एक संयुक्त भागीदारी से लॉन्च किया गया ई लर्निंग पोर्टल है संगम परियोजना स्वच्छ भारत अभियान के लिए, जिसके माध्यम से भारत के अधिकारियों और कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित किया जाएगा, ठीक है। देखिए संगम परियोजना का प्रारंभ मार्च 2019 में किया गया था, ठीक। प्रावधान तो देखिए संगम वास्तव में एक cloud hosted mobile first community learning platform है, जिसके माध्यम से स्वच्छ भारत ई लर्निंग पोर्टल पर नागर नगर पालिका के अधिकारियों को प्रशिक्षित किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट योजना देख लेते हैं, प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना, ठीक। तो प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना की शुरुआत 22 जनवरी 2019 को 15वें प्रवासी भारतीय दिवस के उद्घाटन के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, ठीक। तो देखिए इस योजना में प्रावधान क्या क्या है, तो देखो भैया प्रवासी, प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना के तहत जो है जो चयनित भारतीय प्रवासियों का एक समूह होगा उसको केंद्र सरकार द्वारा वर्ष में दो बार भारत के प्रमुख तीर्थ स्थानों की यात्रा करवाई जाएगी, ठीक है। इसमें जो है चयन, इसके चयन के अंतर्गत जो है Mauritius, Fiji, Suriname, Guyana, Trinidad, Tobago और जमैका में रहने वाले गिरमिटिया लोगों को वरीयता दी जाएगी, ठीक है। प्रवासियों के चयन में जो है गिरमिटिया समूह के लोगों को वरीयता दिया जाएगी, दिया जाएगा, जो कि Mauritius, Fiji, Suriname, Guyana, Trinidad, Tobago और टोबैगो और जमैका के रहने वाले हैं। गिरमिटिया वे मजदूर को, उन मजदूरों को बोला जाता है जिनको हमारे गुलामी के दौर में अंग्रेजों द्वारा जबरन भारत से ले जाया गया था अन्य देशों में मजदूरी करवाने के लिए, ठीक है। तो गिरमिटिया समूह उनको बोला जाता है जो उन्हीं भारतीय श्रमिकों के वंशज हैं और अभी भी उन देशों में रह रहे हैं।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं अटल भाषांतर योजना के बारे में। तो अटल भाषांतर योजना का प्रारंभ सबसे पहले जान लीजिए विदेश मंत्रालय के द्वारा किया गया था, ठीक है, और इसका इसका शुभारंभ दिसंबर 2018 में किया गया था, ठीक है। इसके तहत जो है भाषा विशेषज्ञों को, ठीक है, यानी कि जो लिंग्विस्टिक एक्सपर्ट होते हैं उनको जो है प्रशिक्षित किया जाएगा ताकि वे हिंदी भाषा में अरबी, चीनी, फ्रांसीसी, जापानी, रूसी, स्पेनिश इन सब का विलोमतः अनुवाद कर सके और विशिष्ट भाषा दुभाषियों का एक समूह तैयार किया जा सके। इसके माध्यम से यह लक्ष्य है और यह यह प्रावधान है अटल भाषांतर योजना का, जिसको विदेश मंत्रालय ने शुरू किया था दिसंबर 2018 में। अरबी, चीनी, फ्रांसीसी, जापानी, रूसी, स्पेनिश, ठीक है, फिर से बता दिया आपको। नेक्स्ट योजना देख लेते हैं संपन्न योजना के बारे में, ठीक। तो इसकी शुरुआत की गई थी 29 दिसंबर 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वाराणसी में। संपन्न का पूरा नाम है the system for authority and management of pension, ठीक, the system of authority and management of pension Sampann योजना का पूरा नाम है। 29 दिसंबर 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वाराणसी में इसकी शुरुआत की गई थी। देखिए यह एक प्रकार से पेंशन मैनेजमेंट की योजना है जिसको जो है जो जिससे सर्वाधिक लाभार्थी विभाग होने वाला है दूरसंचार विभाग, ठीक, और इसके माध्यम से पेंशन का समयबद्ध संवितरण किया जा सकेगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य स्वास्थ्य संरक्षण योजना को। तो इसकी शुरुआत जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा 21 मार्च 2018 को अपने अनुमोदन के द्वारा कर दी गई। अब इस योजना के प्रावधान क्या हैं तो देखो भैया, आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना के तहत दस दशमलव चौहत्तर करोड़ ग्रामीण एवं शहरी परिवारों को, ठीक, परिवार में भारत सरकार का मानना है प्रत्येक परिवार में पाँच व्यक्ति की पाँच व्यक्ति को मान करके ही सरकार द्वारा कोई भी योजना मनाई जाती है, ठीक है, हर परिवार में पाँच व्यक्ति। तो अब इसके हिसाब से आगे चलते हैं। देखिए तो पाँच का गुणा इससे कर दीजिए तो लगभग पचास करोड़ व्यक्ति हो जाएंगे, ठीक। तो देखिए आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना जिसको केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा 21 मार्च 2018 के अनुमोदन के माध्यम से शुरू कर दिया गया, तो इस योजना के तहत दस दशमलव चौहत्तर करोड़ ग्रामीण एवं शहरी लगभग शहरी परिवारों लगभग 50 करोड़ व्यक्तियों को द्वितीयक और तृतीयक स्तरीय स्तरीय चिकित्सा हेतु 5 लाख रुपए वार्षिक तक का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा। द्वितीयक और तृतीयक से क्या मतलब है, प्राथमिक कहाँ गया? तो देखो भैया प्राथमिक स्तर वह होता है जो आप अस्पताल में जाते हैं, दवा लेते हैं, चले आते हैं, वहाँ भर्ती नहीं होते, वह होता है प्राथमिक स्तर, ठीक। अब उस उस स्तर पर आपको इस बीमा का लाभ बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला। इस बीमा का लाभ आपको द्वितीयक स्तर से मिलना शुरू होता है। तो द्वितीयक स्तर क्या होता है, जब आप अस्पताल में जाते हैं, आपको कोई अन्य बीमारी जैसे कि डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया इत्यादि चीज़ें हो गई और इस कारण से आपको वहाँ भर्ती होना पड़ा, आपका कोई मेजर सर्जरी या मेजर ऑपरेशन नहीं होना है, ठीक है। तो यह हो गया द्वितीयक स्तर का। अब तृतीयक स्तर की अगर बात करें तो तृतीयक स्तर में जैसे कि आपकी कोई मेजर सर्जरी हो गई, आपका कोई आप, आपका नहीं भाई, मतलब किसी का जो इस योजना का लाभार्थी है, ऐसे मत लीजिए। देखिए मान लीजिए कि किसी एक्स भैया का हो गया या रामालाल का हो गया या फिर रामलाल का हो गया, तो रामलाल का जो है आँख खराब हो गई तो उसका मोतियाबिंद का ऑपरेशन होना है। तो अब रामलाल अगर इस योजना का लाभार्थी है तो रामलाल को इस योजना के तृतीय स्तर के तहत इस योजना का, इस योजना के तहत लाभ प्रदान किया जाएगा, ठीक है। मैक्सिमम खर्च पाँच लाख तक का है, ठीक। और क्या रामलाल सिर्फ सरकारी अस्पताल में जा सकता है? तो नहीं भैया, रामलाल सरकारी और प्राइवेट किसी भी अस्पताल में जा सकता है जो इस योजना के तहत अधिसूचित की गई हो, ठीक है। सूची एक सूची बनाई गई इस पूरी योजना में, अस्पतालों की एक पूरी लिस्ट है, ठीक, जिसमें प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों ही हॉस्पिटल शामिल हैं। और इस सूची में जो भी हॉस्पिटल है वहाँ पर जाकर के रामलाल अपनी आँख का ऑपरेशन करवा सकता है, वो भी पूरी तरीके से निःशुल्क और कैशलेस। समझ गए आप लोग? तो चलिए देखिए, अब इस योजना के अन्य चीज़ों को देख लीजिए। तो इस योजना में कौन-कौन लाभार्थी होगा, लाभार्थी रामलाल कैसे होगा? तो देखिए, या तो लाभार्थी रामलाल को अनुसूचित जाति या जनजाति का होना होगा, या फिर उनके <laughs> रामलाल इसमें शामिल नहीं होगा क्योंकि जिनके परिवार में कोई सोलह से उनसठ वर्ष का पुरुष सदस्य न हो, रामलाल तो पुरुष हो गया, ठीक। चलिए रामकली को ले लेते हैं। तो रामकली के परिवार में अगर कोई जो है पुरुष कोई रामकली के परिवार में कोई ऐसा पुरुष सदस्य जिसकी सोलह से उनसठ वर्ष की आयु का आयु का आयु होनी चाहिए नहीं है, अथवा सभी पुरुष सदस्य दिव्यांग हों, या वह परिवार भूमिहीन हो, या वह मैला ढोने का कार्य करता हो, या बंधुआ मजदूरी से मुक्त हो, बंधुआ मजदूरी से मुक्त हो, आदि योजना के व्यक्ति, आदि योजनाओं के लोग जो है इसमें पात्र हैं, ठीक है। आदि चीज़ों से संबंधित व्यक्ति इस योजना के अंतर्गत पात्र होंगे। एक चीज़ याद रखिएगा, सोलह से उनसठ वर्ष की आयु वर्ग का पुरुष सदस्य न होना और सभी पुरुष सदस्यों का दिव्यांग होना। बाकी अन्य चीज़ें आप कर सकते हैं, सभी भूमिहीन को कर लेंगे, मैला ढोने वाले को कर लेंगे, ठीक है। चलिए, यह योजना देखिए, इन चीज़ों के बारे में बताया गया ना, यह योजना सूचीबद्ध या सरकारी और निजी अस्पतालों में प्रभावी रहेगी और 15 अक्टूबर 2019 तक जो है आयुष्मान भारत योजना के तहत 50 लाख से अधिक लोगों को मुफ्त इलाज अब तक दिया जा चुका है। देखिए, यह विश्व की सबसे बड़ी सरकार द्वारा वित्त पोषित स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं निर्वाचन बांड योजना के बारे में। थोड़ा पैसों की बात करते हैं अब, जहां से राजनीतिक वर्ग पैसा उठाता है। तो चलिए देखते हैं कैसे और किस प्रकार से वे पैसा उठाते हैं नियमानुसार, ठीक। चलिए, निर्वाचन बांड योजना की शुरुआत की गई थी 2 फरवरी 2018 को, ठीक है। यह जो है वित्त मंत्रालय द्वारा 2 फरवरी 2018 को अधिसूचित कर दिया गया था निर्वाचन बांड योजना को, ठीक। तो देखिए इसमें पात्रता क्या है, कौन कौन से निर्वा-, कौन कौन से लोग निर्वाचन बांड को खरीद सकते हैं। तो <clears throat> या तो भारत का नागरिक होगा, या भारत में निर्मित कोई प्रतिष्ठान होगा, या भारत, भारतीय व्यक्तियों का संघ निर्वाचन बांड को खरीदने का पात्र होता है, ठीक है। भारतीय नागरिक होना चाहिए या फिर भारत में निर्मित कोई प्रतिष्ठान, अन्यथा भारतीय व्यक्तियों का कोई संघ, ठीक है। यही तीन लोग भारत बांड को खरीद सकते हैं, ये निर्वाचन बांड को खरीद सकते हैं। तो देखिए, निर्वाचन बांड लेने के पात्र कौन-कौन होंगे? तो निर्वाचन बांड को भुनाने के पात्र वही राजनीतिक दल होंगे जो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस क के तहत पंजीकृत हों तथा जिन्हें लोकसभा अथवा विधानसभा के पिछले आम चुनाव में कुल डाले गए मत का कम से कम एक प्रतिशत प्राप्त हुआ, यानी कि अगर लेटेस्ट में कोई राजनीतिक दल बनता है तो वह निर्वाचन बॉन्ड को प्राप्त करने का अधिकारी नहीं होगा, भले ही वह रजिस्टर्ड हो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत, लेकिन वह पात्र नहीं होगा दल, क्योंकि वह पिछला आम चुनाव नहीं लड़ा है। ठीक, तो पिछले आम चुनाव में लोकसभा या विधानसभा के कुल डाले गए वैध मतों का कम से कम एक प्रतिशत प्राप्त होना चाहिए और साथ ही साथ जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस क के तहत उस दल का पंजीकृत, पंजीकृत होना अनिवार्य है जिसको कि निर्वाचन बॉन्ड भुनाना हो। ठीक है, तो देखिए इसके तहत प्रावधान क्या है, कितने कितने राशि तक के निर्वाचन बांड खरीद सकते हैं, तो मिनिमम एक हज़ार से लेकर के अधिकतम एक हज़ार करोड़ रुपए के वर्ग के निर्वाचन बांड जारी किए जाते हैं और इन सभी बांडों की वैधता उनके निर्गमन की तारीख से, ठीक है, यानी अगर रामलाल जो है बांड को खरीद लेता है आज, ठीक, मान लीजिए एक तारीख को रामलाल ने बॉन्ड खरीद लिया, तो रामलाल का यह एक तारीख का खरीदा हुआ बॉन्ड पंद्रह तारीख तक ही मान्य रहेगा। अगर पंद्रह तारीख तक कोई राजनीतिक दल द्वारा इस बॉन्ड को नहीं भुलाया गया जिसको रामलाल ने दे दिया था, जिसके नाम पर यह बॉन्ड लिया था, और उस राजनीतिक दल ने पंद्रह दिनों के अंदर अंदर यानी कि पंद्रह तारीख तक इस बॉन्ड को नहीं भुनाया, तो यह पैसा पूरा पूरा रामलाल का चला जाएगा पीएम रिलीफ फंड में, यानी कि प्रधानमंत्री राहत कोष में। आइए पर्टिकुलर शब्दों के माध्यम से समझिए। देखिए इन बांडों यानी निर्वाचन बांडों की वैधता उनके निर्गमन की तारीख से पंद्रह दिन तक ही होती है और इस अवधि में यदि इन्हें नहीं भुनाया जाता तो यह राशि प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा कर दी जाती है। देखिए बॉन्ड पर यानी कि निर्वाचन बॉन्ड पर लेनदार यानी न रामलाल का नाम होगा न रामलाल ने जिस पार्टी को यह बॉन्ड दिया उसका नाम होगा, ठीक है, यानी कि बॉन्ड पर न लेनदार का नाम होगा न देनदार का नाम होगा, जिससे कि दोनों की ही गोपनीयता बनी रहती है। निर्वाचन बॉन्ड को बिक्री के लिए अब तक लगभग निर्वाचन बॉन्ड की बिक्री योजना के अब तक लगभग बारह लगभग क्या अब तक बारह चरण पूर्ण हो, पूर्ण हो चुके हैं और अंतिम बारहवें चरण में एसबीआई द्वारा देश भर में फैली इसकी उनतीस अधिकृत शाखाओं के माध्यम से इसे मत जानिए, कोई आवश्यक नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं राष्ट्रीय पोषण मिशन के बारे में। तो देखो भैया, राष्ट्रीय पोषण मिशन की शुरुआत जो है तीस नवंबर दो हज़ार सत्रह को की गई थी ताकि देश में पोषण के स्तर में सुधार और कुपोषण जनित समस्याओं का समाधान किया जा सके, ठीक है। देखिए यह इस योजना में जो है कई दो तरीके के लक्ष्य रखे गए थे कई चीज़ों के बारे में जो कि पोषण या अल्प कुपोषण की समस्याओं से संबंधित है। तो कौन-कौन से तरीके थे, तो देखिए राष्ट्रीय पोषण मिशन के लक्ष्य के तहत ठिगनेपन, अल्प पोषण और जन्म के समय कम वजन में जो है प्रत्येक वर्ष दो प्रतिशत की कमी का लक्ष्य रखा गया था और साथ ही साथ जो है रक्त अल्पता यानी कि एनीमिया में प्रतिवर्ष तीन प्रतिशत की कमी का लक्ष्य रखा गया था, ठीक है। शुरुआत में यह तीन वर्षों के लिए पूरा लक्ष्य रखा गया था, ठीक है। तीन वर्षों के दौरान प्रत्येक वर्ष दो, दो प्रतिशत की दर से ठिगनेपन, अल्प पोषण और जन्म के समय कम वजन को कम किया जाएगा और रक्त अल्पता यानी कि एनीमिया को जो है प्रतिवर्ष तीन वर्ष की दर से कम किया जाने का लक्ष्य रखा गया था। ठीक है, तो चलिए इसके प्रावधानों के बारे में जान लेते हैं। तो इस योजना को जो है चरण चरणबद्ध तरीके से पूरे देश में लागू कराया जाएगा, जिसके तहत 2017-18 में 315 जिलों का चयन किया गया, 2018-19 में 235 जिलों का चयन किया गया और शेष सभी जिलों का सभी जिलों को जो है 2019-20 के तहत इस योजना, इस मिशन में शामिल कर लिया गया। तो देखो भैया 2017-18 से प्रारंभ होकर के अगले तीन वर्षों के लिए इस मिशन हेतु जो है नौ हज़ार छियालीस दशमलव सत्रह करोड़ रुपए का बजटीय प्रावधान किया गया था। और इस मिशन हेतु जो आवंटित राशि थी उसमें 50 प्रतिशत भारत सरकार के बजटीय समर्थन द्वारा तथा जबकि शेष 50 प्रतिशत का भुगतान जो है आईबीआरडी अथवा अन्य बहुपक्षीय विकास बैंकों के माध्यम से जुटाए जाने का लक्ष्य रखा गया था। देखिए <clears throat> बजटीय समर्थन को जो है पुनः दो भागों में बांट दिया गया, केंद्र और राज्यों के बीच में जो बजटीय समर्थन यहाँ पचास प्रतिशत था ना, इसको पुनः दो भागों में बांट दिया गया, जिसके तहत केंद्र और राज, सामान्य राज्यों के बीच योगदान साठ अनुपात चालीस का था और विशेष राज्यों और केंद्र के बीच का अनुपात नौ दस अनुपात नब्बे का था। इसे ऐसे पढ़िए, केंद्र और विशेष राज्यों के बीच यह अनुपात नब्बे और दस का था और केंद्र और सामान्य राज्यों के बीच यह अनुपात साठ अनुपात चालीस का था। वहीं बिना विधानमंडल वाले केंद्र शासित प्रदेशों के लिए यह अनुपात कुछ भी नहीं था, सौ प्रतिशत इसमें केंद्र द्वारा ही राशि दी जाती है। ठीक है, किसी भी योजना में अगर वह केंद्र सरकार की है तो यदि वह विधान बिना विधानमंडल वाले केंद्र शासित प्रदेशों के लिए होती तो उसमें सौ प्रतिशत का योगदान केंद्र सरकार के द्वारा ही दिया जाता है। ठीक है, इस स्टेटमेंट को हमेशा अपने दिमाग में बसा लीजिए। तो इस मिशन के तहत जो है दस करोड़ से अधिक लोगों के लाभान्वित होने का अनुमान है। देखिए, एक जो है समेकित बाल विकास सेवा है, ठीक है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम है, जिसके माध्यम से बाल संरक्षण और कल्याण को, जो कि एक बाल संरक्षण एवं कल्याण से संबंधित योजना है, ठीक, इसके अंतर्गत यानी कि समेकित बाल विकास सेवा के अंतर्गत जो है आंगनबाड़ी सेवा, राष्ट्रीय पोषण मिशन, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, किशोरियों के लिए स्कीम, राष्ट्रीय शिशु गृह स्कीम और बाल संरक्षण जैसी अन्य योजनाएँ शामिल हैं। टोटल बच्चों के लिए सारी चीज़ों को एक ही जगह रख करके बोल दिया गया उसे समेकित बाल विकास सेवा। ठीक है, तो देखिए वर्ष 2018 के संशोधित अनुमान में जो है समेकित बाल विकास सेवा यानी कि इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम पर लगभग तेईस हज़ार तीन सौ छप्पन दशमलव पचास करोड़ रुपए खर्च किए गए थे, जबकि 31 मार्च 2019 तक इन सेवाओं यानी कि इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम पर जो वास्तविक व्यय हुआ था वह हुआ था इक्कीस हज़ार छः सौ चालीस दशमलव तिरानवे करोड़ रुपए। ठीक है, देखिए राष्ट्रीय पोषण मिशन के तहत 2017-18 एवं 18-19 में कुल इकसठ दशमलव बानवे करोड़ रुपए का व्यय किया गया और यह राशि जो है सूचना, शिक्षा और संचार जागरूकता और पोषण अभियान के मद में व्यय की गई थी। ठीक, तो चलिए चलते हैं अपनी अगली योजना की तरफ। तो हमारी अगली योजना है गंगा परि गंगा ग्राम परियोजना। तो देखो भैया, गंगा ग्राम परियोजना की शुरुआत की गई थी 23 दिसंबर 2019 को नमामि गंगे परियोजना के अंतर्गत। ठीक है, यह योजना जो है यानी कि गंगा ग्राम परियोजना को जो है नई दिल्ली में विज्ञान भवन में आयोजित गंगा ग्राम स्वच्छता सम्मेलन के दौरान लॉन्च किया गया था। ठीक, तो देखो गंगा ग्राम परियोजना का उद्देश्य क्या है, तो गंगा ग्राम परियोजना में जो प्रावधान है वो जान लीजिए, उद्देश्य प्रावधान। तो उसका प्रावधान यह है, उसमें गंगा ग्राम परियोजना में यह प्रावधान है कि इसमें 4000 गंगा के किनारे बसे 4470 गांवों का स्वच्छता आधारित एकीकृत विकास किया जाएगा, जिसके अंतर्गत जो है 1674 ग्राम पंचायतों में शौचालयों के निर्माण हेतु आठ सौ उनतीस करोड़ रुपए दिए जाएंगे, ताकि जो है ठोस एवं तरल अपशिष्ट का प्रबंधन किया जा सके। ठीक है, देखिए गंगा ग्राम योजना की बात की जा रही है। ठीक है, देखिए गंगा ग्राम योजना के तहत जो है ठोस एवं तरल अपशिष्ट का प्रबंधन करना, तालाबों एवं जल संसाधनों का पुनरुद्धार, जल संरक्षण परियोजना, जैव बागवानी एवं चिकित्सकीय पौधों को पौधों की कृषि को प्रोत्साहन आदि कार्यक्रम संचालित किए जाएंगे गंगा ग्राम परियोजना के तहत गंगा के किनारे बसे 4470 गांवों में। ठीक है, और इसी योजना के तहत जो है करीब सोलह हज़ार चौहत्तर, सोलह सौ चौहत्तर ग्राम पंचायतों को शौचालयों के निर्माण के लिए आठ सौ उनतीस करोड़ रुपए जारी किए गए। ठीक है, गंगा ग्राम योजना को 23 दिसंबर 2017 को नई दिल्ली में आयोजित गंगा ग्राम स्वच्छता सम्मेलन में लॉन्च किया गया और यह योजना जो है नमामि गंगे के अंतर्गत आती है। ठीक, तो देखिए पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय जो है गंगा ग्राम परियोजना के लिए, गंगा ग्राम परियोजना के लिए नोडल एजेंसी का कार्य करेगा। चलिए नेक्स्ट योजना के बारे में बात कर लेते हैं और यह योजना है समर्थ और समर्थ योजना। <laughs> ठीक, समर्थ योजना है। देखिए आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति यानी कि सी सी ई ए द्वारा जो है 20 दिसंबर 2017 को कपड़ा क्षेत्र में क्षमता हेतु एक नई योजना को अपनी मंजूरी दे दी गई और इसी पर, इसी के परिपालन में कपड़ा मंत्रालय द्वारा 23 अप्रैल 2018 को समर्थ योजना के दिशा निर्देशों को जारी कर दिया गया। ठीक है, मंजूरी कब दी गई थी समर्थ योजना को? तो यह दी गई थी 20 दिसंबर 2017 को। किस लिए है? तो कपड़ा क्षेत्र के लिए है, कपड़ा क्षेत्र के कौशल विकास के लिए। ठीक है, और इसी के परिपालन के लिए कपड़ा मंत्रालय द्वारा दिशा निर्देश जारी किया, किया जाता है 23 अप्रैल 2018 को। ठीक, समर्थ योजना का दिशा निर्देश जारी कर दिया गया। प्रावधान क्या क्या है? तो देखिए समर्थ योजना के तहत 1300 करोड़ रुपए का कुल खर्च किया जाएगा तीन वर्षों में, 2017 से 2017-18 से 2019-20 तक की अवधि के दौरान। और इसके तहत जो है करीब 10 लाख लोगों को जो है कपड़ा क्षेत्र से संबंधित प्रशिक्षण प्रशिक्षण प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है, जिससे वे आजीविका के बेहतर साधनों को प्राप्त कर सके। देखिए अगस्त 2019 तक केंद्रीय कपड़ा, अगस्त 2019 में केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय ने समर्थ योजना के तहत 16 राज्य सरकारों के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित कर दिया, जिसके तहत जो है 4 लाख लोगों को कौशल प्रदान किया जा सकेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट योजना की बात कर लेते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम का पुनर्गठन। तो राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम के पुनर्गठन को अपनी मंजूरी दी गई सी सी ई ए के द्वारा 10 नवंबर दो हज़ार 2017 को। इसके तहत जो है वर्ष 2000 इसी इस योजना को जो है वर्ष 2020 तक जारी रखने का लक्ष्य रखा गया, ठीक है। यानी कि कुल तीन वर्षों तक 2017-18 से लेकर के 2019-20 के लिए इस योजना इस योजना को चालू रखा जाएगा और इसके तहत जो है कुल तेईस हज़ार पचास करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं, ठीक है। तीन वर्षों के लिए तेईस हज़ार पचास करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम के पुनर्गठन के लिए, ठीक। तो देखिए इस कार्यक्रम के अंतर्गत संपूर्ण ग्रामीण जनसंख्या को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं संकल्प और स्ट्राइव योजना के बारे में। तो भैया संकल्प और स्ट्राइव दोनों ही योजनाओं को 11 अक्टूबर 2017 को सीसीईए द्वारा अपनी मंजूरी प्रदान कर दी गई। इसमें यह प्रावधान है। और देखिए एक चीज़ और, संकल्प और स्ट्राइव योजनाएं जो हैं विश्व बैंक के द्वारा समर्थित हैं, ठीक है। देखिए संकल्प का पूरा नाम है skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion. तो हिंदी में बोले तो संकल्प का नाम है आजीविका संवर्धन हेतु कौशल अभिग्रहण और ज्ञान जागरूकता। वहीं स्ट्राइव के पूरे नाम की बात करें तो स्ट्राइव का पूरा नाम है औद्योगिक मूल्य संवर्धन हेतु कौशल सशक्तिकरण, यानी कि STRIVE, skill strengthening for industry value enhancement, ठीक। दोनों ही दोनों ही योजना यानी कि संकल्प और स्ट्राइव योजनाएं बाजार आवश्यकताओं के अनुसार बाजार आवश्यकताओं के अनुरूप कौशल विकास से संबंधित हैं, ठीक। बस अंतर इतना है, यह आजीविका के विकास के लिए है और यह जो है औद्योगिक मूल्यों के संवर्धन के लिए है, ठीक है। लेकिन कौशल विकास दोनों के अंतर्गत होगा, व्यक्ति का ही, न कि उद्योगों का। चलिए व्यक्ति का विकास होगा तो उद्योगों का स्वयं हो जाएगा, है कि नहीं। चलिए दीनदयाल स्पर्श योजना के बारे में जानते हैं। तो दीनदयाल स्पर्श योजना की शुरुआत 3 नवंबर 2017 को तत्कालीन दूरसंचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार मनोज सिन्हा जी के द्वारा किया गया था। और इसमें यह प्रावधान है कि जो डाक टिकट नहीं होते, ये जो प्रधान डाकघरों में मिलते हैं, वो जो लिफाफे के ऊपर चिपका करके पहले हम लोग भेजा करते थे, है कि नहीं, तो उन डाक टिकटों के प्रति अभिरुचि को बढ़ाने तथा इस क्षेत्र में शोध कार्य को प्रोत्साहित करने हेतु यह एक छात्रवृत्ति योजना है जिसका नाम है दीनदयाल स्पर्श योजना, ठीक है। स्पर्श का पूरा नाम जानिए क्या है, scholarship for promotion of aptitude and research in stamp as a hobby, ठीक है। हिंदी में बोले तो डाक टिकटों के प्रति अभिरुचि और शोध कार्य के प्रोत्साहन हेतु छात्रवृत्ति, ठीक है, यह योजना चालू की गई थी, ठीक। कब? 3 नवंबर 2017 को, ताकि डाक टिकटों का संग्रह किया जा सके और उनके शोध को भी प्रोत्साहन किया जा सके, ठीक। यह एक छात्रवृत्ति योजना है, ठीक है, जो कक्षा 6 से 9 तक के विद्यार्थी ही इस छात्रवृत्ति को लेने के पात्र होंगे और इसके तहत पूरे भारत में लगभग 920 लोगों को ऐसी छात्रवृत्तियाँ दी जाएंगी और साथ ही साथ उन 920 लोगों को प्रति माह 500 रुपये प्रदान किया जाएगा। ये नहीं कि 5 लाख दे दिया, 500 रुपये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं साथी पहल के बारे में। साथी हमारा हाथी, ठीक, तो साथी पहल के बारे में बात करते हैं, हाथी को अभी साइड में रखते हैं। तो देखो भैया, साथी का पूरा नाम जान लो, sustainable for accelerated Adoption of efficient textile technology to help small industries. ठीक है, फिर से बताता हूँ साथ ही, sustainable and accelerated adoption of efficient textile technologies to help small industry. यह देखिए कपड़ा और विद्युत मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है, साथी पहल। ठीक है, उद्देश्य क्या है तो देखिए पहले इस योजना की शुरुआत कब की गई, इसको जो है 24 अक्टूबर 2017 को एक समझौते के माध्यम से शुरू किया गया विद्युत मंत्रालय और कपड़ा मंत्रालय के अंतर्गत संयुक्त पहल के रूप में। ठीक है, इसमें प्रावधान क्या है तो इसमें जो है विद्युत मंत्रालय की जो ई ई एस एल है ना, ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड, वही जो क्या कहते हैं एल ई डी बल्ब बांटा करती थी, ई ई एस एल के ही वो एल ई डी बल्ब थे जो 8 वाट के थे और सबके घरों में भी ख़राब भी हो चुके हैं। हो सकता है आपके यहाँ चल रहा हो, मेरे यहाँ तो ख़राब हो गया था, लिया मैंने भी था। ठीक है, तो देखिए ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड यानी ई ई एस एल द्वारा जो है मार्केट से थोक मात्रा में ऊर्जा दक्ष यानी कि इलेक्ट्रिक पावर लूम मशीनों को खरीदा जाएगा और उन्हें लघु एवं उद्यम लघु एवं मध्यम पावर लूम इकाइयों को बिना किसी अग्रिम लागत के प्रदान कर दिया जाएगा। फिर पावर लूम धारकों द्वारा इसे 4 से 5 वर्षों में किस्तों के माध्यम किस्तों के माध्यम से इन मशीनों का पुनर्भुगतान ई ई एस एल को कर दिया जाएगा। ठीक है, इसके माध्यम से पावर लूम उद्योग में ऊर्जा की दक्षता तथा उत्पादकता दोनों बढ़ेगी। ठीक है, इलेक्ट्रिक पावर लूम मशीनों को दिया जाएगा। वो जो कपड़ा कपड़े की बुनाई वाली मशीनें नहीं होती जो देखते हैं आप लोग टीवी में दिखाता है बैठ के वो हाथ से चला रहा है, तो वो हाथ से नहीं, अब इलेक्ट्रिक मशीनें दी जाएंगी, उनको पावर लूम बोलते हैं, जो कपड़े की बुनाई वगैरह करते हैं। ठीक, तो उनको उन पावर लूमों को अब इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक क्या कह रहा हूँ <laughs> अब जो है इलेक्ट्रिक पावर लूम दिया जाएगा इस पहल के माध्यम से, साथ ही पहल के माध्यम से, जो कि कपड़ा मंत्रालय और विद्युत मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है। इसकी शुरुआत जो है 24 अक्टूबर 2017 को हुई थी। नेक्स्ट, संपूर्ण बीमा ग्राम योजना। संपूर्ण बीमा ग्राम योजना को 13 अक्टूबर 2017 को तत्कालीन दूरसंचार मंत्री मनोज सिन्हा के द्वारा प्रारंभ किया गया। देखिए, संपूर्ण ग्राम बीमा ग्राम योजना के तहत किया क्या जाएगा कि, कि योजना के तहत जो गांव चयनित किए जाएंगे उनके चयन का आधार होगा कि एक गांव जिसमें न्यूनतम 100 परिवार हों उनको चिन्हित कर उस गांव के सभी परिवारों को सभी परिवारों को कम से कम एक ग्रामीण डाक जीवन बीमा R P L I policy से आच्छादित कर दिया जाएगा। ठीक है, एक कंपलसरी चीज़ है इस योजना में। किस योजना में? संपूर्ण बीमा ग्राम योजना में, जिसकी शुरुआत 13 अक्टूबर 2017 को हुई थी। तो कंपलसरी क्या है, तो इसके अंतर्गत जो जितने भी सांसद आदर्श गांव हैं उनको भी ले आया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सौभाग्य योजना के बारे में बात करते हैं। भाई घर में बिजली आ जाए तो सौभाग्य ही सौभाग्य है, लाइट चली जाएगी तो दुर्भाग्य ही दुर्भाग्य है। तो वैसे ही कुछ सौभाग्यों की बात करती है यह सौभाग्य योजना। इसकी शुरुआत 25 सितंबर 2017 को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शुरू किया गया और इसका पूरा नाम है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, यानी कि सौभाग्य योजना।
25 सितंबर 2017 को शुरू की गई थी पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती के अवसर पर। तो देखो, सौभाग्य योजना का उद्देश्य क्या केवल गांवों के लिए तो नहीं, ग्रामीण तथा शहरी क्षेत्र के सभी घरों का विद्युतीकरण करना इस सौभाग्य योजना प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना का उद्देश्य है। ठीक, तो योजना के तहत जो है ना गरीब परिवारों को निःशुल्क और जबकि अन्य परिवारों को पाँच सौ रुपये के मामूली से भुगतान पर विद्युत कनेक्शन उपलब्ध करवा दिया जाएगा। मामूली मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूँ, मेरे लिए पाँच सौ रुपये बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप लोगों की तरफ से पाँच सौ रुपये न्यूनतम है, तो इसीलिए आप लोगों की तरफ से यह मामूली राशि को बोला जा रहा है, अपनी तरफ से नहीं। ठीक, तो योजना के तहत गरीब परिवारों को निःशुल्क यानी मुझ जैसे गरीब व्यक्तियों को निःशुल्क और जबकि अन्य परिवारों यानी आप लोगों को पाँच सौ रुपये का भुगतान पर विद्युत कनेक्शन उपलब्ध करवाया जाएगा। तो देखो भैया, इस परियोजना के तहत ना कुल सोलह हज़ार तीन सौ बीस करोड़ रुपए ग्रामीण क्षेत्रों हेतु चौदह, जिसमें से तो देखिए इस परियोजना हेतु कुल सोलह हज़ार तीन सौ बीस करोड़ रुपए का परिव्यय निर्धारित किया गया है, जिसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों हेतु चौदह हज़ार पच्चीस करोड़ रुपए तथा शहरी क्षेत्रों हेतु दो हज़ार दो सौ पंचानवे करोड़ रुपए खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, देखिए इस योजना के तहत जो है कुल तीन करोड़ गैर विद्युतीकरण, गैर विद्युतीकृत घरों का विद्युतीकरण करने का लक्ष्य रखा गया है और योजना का संचालन किया जाएगा आर ई सी के द्वारा, यानी कि रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा जो है सौभाग्य योजना प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना को कार्यान्वित किया जाएगा। ठीक है, या फिर परिचालन किया। चलिए प्रधानमंत्री अगली योजना देखते हैं, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना। इसकी शुरुआत 1 जनवरी 2017 को की गई थी। यह योजना जो है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के प्रावधानों के अनुरूप क्रियान्वित की जा रही है। योजना के अंतर्गत काम क्या है? तो योजना के अंतर्गत गर्भवती महिलाओं तथा स्तनपान कराने वाली माताओं के प्रथम बच्चे के जन्म पर पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए पाँच हज़ार रुपये नकद प्रदान किए जाएंगे। और यह राशि एक बार में नहीं कि यहाँ आओ पाँच हज़ार लेके जाओ, यह राशि तीन किस्तों में दी जाएगी। कैसे कैसे? तो देखिए, गर्भावस्था का पंजीकरण कराने पे एक हज़ार रुपये की पहली किस्त मिलेगी, दूसरी दो हज़ार की किस्त मिलेगी गर्भावस्था के छः माह बाद कम से कम एक प्रसव पूर्व, ठीक है, यानी कि डिलीवरी के पहले जांच कराने के बाद मिलेगी, और तीसरी दो हज़ार की किस्त मिलेगी जब बच्चे के जन्म के पंजीकरण होने तथा उसके टीकाकरण के चक्र को शुरू होने पर तीसरी और अंतिम दो हज़ार रुपये की किस्त जारी कर दी जाएगी। योजना का क्रियान्वयन कौन कर रहा है? योजना का क्रियान्वयन कर रहा है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। शुरुआत कब हुई थी? तो एक जनवरी 2017 को हुई थी। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट योजना के बारे में, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। तो प्रधानमंत्री वय वंदना योजना की शुरुआत की गई थी 21 जुलाई 2017 को तत्कालीन केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली जी के द्वारा नई दिल्ली में। ठीक है, इस योजना के तहत जो है 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों को एक पेंशन दिया जाता है। ठीक है, देखिए यह एक पेंशन योजना है 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों के लिए। हमने एक और पेंशन योजना के बारे में बात की थी, अगर थोड़ा सा आपको याद कराना हो तो कैसे याद कराएंगे, उस योजना का नाम बताइए।
देखिए, उस योजना का नाम था प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना, जिसकी शुरुआत 31 मई 2019 को की गई थी। और इस योजना में पात्र किसानों की आयु कितनी होनी चाहिए इस योजना में भाग लेने के लिए? तो इस योजना में भाग लेने के लिए किसानों की आयु 18 से 40 वर्ष के अंतर्गत होनी चाहिए। इस योजना में नहीं, प्रधानमंत्री किसान पेंशन योजना को याद दिला रहा हूँ आपको, ठीक है। 18 से 40 वर्ष की उम्र के अंतर किसान इसमें शामिल हो सकता है और 60 वर्ष के बाद उसके अंश, भुगतान अंश के आधार पर उसको न्यूनतम तीन हज़ार रुपये की मासिक पेंशन दी जाएगी, ठीक है। क्या केवल किसान द्वारा अंश दिया जाएगा? नहीं, जितना किसान देगा उतना ही केंद्र सरकार भी इसमें भुगतान करेगी या अंशदान करेगी अपना, ठीक है। चलिए, यहाँ पर हम बात कर रहे थे प्रधानमंत्री वय वंदना योजना की, जिसकी शुरुआत 21 जुलाई 2017 को तत्कालीन मंत्री, वित्त मंत्री अरुण जेटली जी के द्वारा नई दिल्ली में किया गया था। तो इस योजना के अंतर्गत 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के सभी वरिष्ठ नागरिकों को एक पेंशन दिया जाएगा। और प्रारंभ में यह योजना तो केवल एक वर्ष की थी, परंतु वर्तमान में इसे व-, इसे जो है वर्ष 2019-20 तक के लिए बढ़ा दिया गया है, ठीक है। देखिए, योजना को संचालन करने का दायित्व जो है एलआईसी को दिया गया है, ठीक। एलआईसी जो है प्रधानमंत्री वय वंदना योजना का संचालन कर रही है और इस योजना के तहत पेंशन हेतु एक मुश्त भुगतान पर 10 वर्षों के लिए 8% प्रतिवर्ष की दर से निश्चित रिटर्न दिया जाता है, ठीक है। मतलब कि जैसे एक मुश्त आप लेके गए बैंक में 10 लाख 20 लाख एलआईसी के पास जमा कर दिए, ठीक, उसके बाद उसी 10 लाख या 5 लाख रुपए की राशि का जो है 8% भुगतान किया जाता है प्रतिवर्ष की दर से निश्चित रिटर्न के रूप में पेंशन के प्रकार से, ठीक है, वृद्धों के लिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं माँ कार्यक्रम के बारे में। तो माँ कार्यक्रम का पूरा नाम क्या है? माँ मदर्स एब्सोल्यूट अफेक्शन, ठीक है। देखिए, 5 अगस्त 2016 को माँ योजना की शुरुआत की गई थी या माँ कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। इसका लक्ष्य जो है स्तनपान के बारे में लोगों को जागरूक करना, स्तनपान के लाभ के बारे में लोगों को जागरूक करना, विशेष रूप से माताओं को जागरूक करना और स्तनपान को बढ़ावा देना। देखिए, इसका वित्तीयन जो है परि-, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा 30 करोड़ रुपए के आवंटन के साथ शुरू किया गया, ठीक है। देखिए, प्रत्येक जिले को 4.3 लाख रुपए दिए गए माँ कार्यक्रम के संचालन के लिए। यह एक जागरूकता आधारित कार्यक्रम है, ठीक है। सभी को इसके बारे में जागरूक किया जाएगा, विशेषकर माताओं को स्तनपान के लिए, ठीक है। तो चलिए अपनी नेक्स्ट योजनाओं के बारे में बात करेंगे हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में। फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. धन्यवाद आप सभी का। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए, thank you very much.